तो हाई अलट में अब बात ग्यारवी के उस छात्र की जिसकी हत्या कर गए उस वारदात की तफीश में जुटी पुलिस के हाथ एक ऐसा वीडियो लगा है ये वीडियो कुछ और नहीं बलकि उस हत्या की लाइब रिकॉर्डिंग का है जिसमें शराब पाटी के दौरान इस वारदात को अन्जाम दिया गया और उसकी हर तस्वीर कैमरी में कैदे इस वीडियो को गौर से देखी तो लोग शराब के जाम छरकाने बैठें जिसमें से एक के पास अवैद तमंचा है पास में शराब की एक बोतल और पानी की बोतल भी रखी हुई दोनों के बीच तमंचे से फायर को लेकर पात भी हो रही तभी दूसरा शक्स तमंचे को अपने पैर के नीचे रख लेता है और वीडियो बना रहा शक्स उससे शराब पार्टी के बाद घर पर साग बनवाने की बात कहता है तभी वो शक्स अपने पैर के पास रखे तमंचे को निकालता है उसमें एक गोली भरता है और पिना देखिए उस तरफ तमंचे का मुख कर फायर कर देता है जिधर खड़ा शक्स वीडियो बना रहा था कैमरे में कायत मौत की लाइफ रिकॉर्डिग मैं खाने में शराब की जग है बांटी गई मौत इसके बाद जो हुआ उसका अंधाजा हर किसी को लगी गया हो यह तस्वीर उस शक्स की है जो उस दिन शराब पार्टी में वीडियो रिकॉर्डिंग क्लास 11 के छातर की हत्या का वीडियो अजाए पुलास 11 के छातर की हत्या का वीडियो अब तमंचे में प्रिंस धिमान को मारी गई थी गोल ये खौफनात तस्वीरे मुजफर नगर की नई मंडी थाना क्षित्र की पिलासपुर काउं की है तीन दिन पहले इलाके में रहने वाला प्रिंस अपने मामा और एक अन्य के साथ खेद के बीच में लगे ट्यूब वेल पर शराब पीने पहुचा था ये वीडियो उसी वक्त का है जब शराब पार्टी चल रही थी फिर अचानक पार्टी के दौरा ही प्रिंस के मामा ने तमंचा उठाया और उसमें गोली भरकर फायर कर दिया जो कि सीधे प्रिंस को चाह लगी और उसकी मौके पढ़ी मौत खुब लिए हलांकि आरोपी के पहचान पुलिस ने उस वक्त भी कर लिए थी और उससे गिरफतार भी कर लिया थी उस दिन के घटना का ये वीडियो अब सोशल मीडिया पर वारल है जिसको लेकर पुलिस जाच की बात कह रही यह वीडियो आरोपी के खलाफ पुखता सबूत का काम करेगा अब तक पुलिस आरोपी को गिरफतार कर उसके खलाफ चार्चिट फाइल करने की तयारी ही कर रही थी जिसमें प्रिंज की हत्या का सामने आया ये लाइफ वीडियो आरोपी को सजा दिलाने के लिए बड़ा मददकार साबित होगा एबीपी गंगा के लिए मुजफर नगर से अभिशेक बेनिवाल प्लिपो झाल आई ये ताग के लिए बड़ा ने ये या बड़ागो नो होग नो हमें परको कि लिएल अले बड़ागो ने बड़ागों है कर दो कर दो कर दो